हेलो दोस्तों, मैं Agrasen arya और आप देख रहे हैं आपका अपना youtube channel ARYA COACHING। जैसा कि आप जानते हैं, आप यहां पर पढ़ते हैं इंटरमीडिएट की मैथ और physics के क्लासेस बहुत ही सरल और यूनिक तरीके से। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं चैप्टर नंबर 1 की Numerical की क्लास। हमने जैसे कि पिछले वीडियो में बताया था आपको कि हम Numerical की एक सीरीज शुरू करने वाले हैं, because बहुत सारे बच्चों की Numerical प्रॉब्लम होती है, उनको Numericals समझ में नहीं आते हैं, Numericals उनको हवा लगता है, ठीक है। तो मैं आपको इस हवा को दूर करने का प्रयास करूंगा, ठीक है। आज से हम लोग बिल्कुल बेसिक से चैप्टर नंबर 1 से Numericals स्टार्ट करेंगे। कंटिन्यूअसली आपको वन बाय वन videos मिलते रहेंगे। आप अगर कंटिन्यूअसली हमारी वीडियोस देखते रहेंगे तो मेरा वादा है आपसे कि आपको Numericals का डर आपका जो बैठा हुआ है आपके दिमाग में वो बिल्कुल गायब हो जाएगा, ठीक है। आपको बहुत मजा आएगा। मैंने पिछली वाली क्लास में आपको फार्मूलेस बताए थे और मैंने कहा था कि आप उन फॉर्मूलों को याद कर लीजिए। मुझे उम्मीद है कि आपको फॉर्मूले लर्न हो गए होंगे। अगर आपने पिछली वाली क्लास नहीं देखी है तो प्लीज़ सबसे पहले आप उस क्लास को देखिए, मैंने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे रखा है, ठीक है। तो आप जाकर के सबसे पहले लेक्चर नंबर 1 देखिए, उसमें मैंने Numericals तो नहीं बताए हैं लेकिन उसमें बेसिक बताया है, कुछ फॉर्मूलेस पर डिस्कस किया है और जो Numerical लगाने का जो तरीका होता है उसके बारे में डिस्कस किया है, ठीक है। तो सबसे पहले आप उस क्लास को जरूर देखें, उसके बाद में इस क्लास को देखेंगे तो आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आएगा, ठीक है। तो चलो क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग चैप्टर नंबर 1 की पहली क्लास, हम कह सकते हैं कि Numerical का पहला लेक्चर है और इस लेक्चर में कुछ क्वेश्चंस हम कवर करेंगे जिस प्रकार के क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में आते हैं, ठीक है। इसके बाद में एक और लेक्चर इस चैप्टर से आएगा, क्योंकि चैप्टर नंबर 1 से बोर्ड एग्जाम में Numericals बहुत ही कम पूछा जाता है, ठीक है। लेकिन फिर भी जिस प्रकार का, जिस, जिस प्रकार का क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है उस हर लेवल का क्वेश्चन मैं आपके सामने यहां पर रखूंगा, ठीक है। तो शुरुआत से स्टार्ट करते हैं, बेसिक से पढ़ते रहिएगा। देखो वीडियो को स्किप मत करिएगा और आप थोड़ी सी हमारी भी सहायता करेंगे। सहायता करने का मतलब ये है कि भाई मोटिवेशन के लिए हमें चाहिए होते हैं लाइक्स। तो आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और एक पॉजिटिव कमेंट जरूर छोड़िएगा, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। ये क्या है, चैप्टर नंबर 1 की Numerical की क्लास और अब हम शुरू करते हैं आज की Numerical की सीरीज को। पहला क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है। मैंने एक फॉर्मूला बताया था, कूलाम का नियम। मैंने कहा था कि किन्हीं दो आवेशों के बीच में लगने वाला बल, मान लिया एक आवेश है Q1 जो बिंदु A पर स्थित है, एक आवेश है Q2 जो बिंदु B पर स्थित है, इनके बीच में कितना बल लगता है, इसके लिए हमें कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ता है। तो हमें पता है कि उसके लिए हमें, हमारे पास फॉर्मूला है F is equal to K Q one Q two अपान में आर स्क्वायर, जहां आर क्या है, इन दोनों आवेशों के बीच की दूरी होती है। ठीक है, कूलाम के नियम से ये फॉर्मूला हमें पता है। ठीक है, इसी पर एक छोटा सा Numerical अभी हम लोग लेते हैं अपने तरी अपने पास से और उसके बाद में इसको सॉल्व करते हैं। उसके बाद में देखो बिल्कुल बेसिक से आपको पढ़ाने वाला हूं, आप स्किप मत करिएगा। मुझे मालूम है कि आपको ये आता ही होगा, लेकिन फिर भी आप इसे देखें। ठीक है, प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। ठीक है, तो चलो लेते हैं एक Numerical. मैंने कहा कि तीन माइक्रोकूलाम और माइनस दो माइक्रोकूलाम के दो आवेश हैं। कौन कौन से आवेश हैं? एक तीन माइक्रोकूलाम, तीन माइक्रोकूलाम और माइनस दो माइक्रोकूलाम के दो आवेश एक दूसरे से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है। कितनी दूरी पर स्थित है? 10 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है। तो इनके बीच लगने वाला वैद्युत बल कितना होगा, यह हमें ज्ञात करना है। कैसे ज्ञात करेंगे, ध्यान से देखिए। मैंने बोला एक आवेश है तीन माइक्रोकूलाम, तो ध्यान से देखिएगा, एक आवेश हमने ले लिया जिसे हम Q1 कह सकते हैं, कितना, तीन माइक्रोकूलाम। ठीक है, दूसरा आवेश है Q2 जिसे हम बोल सकते हैं कितना है, माइनस दो माइक्रोकूलाम। इनके बीच की दूरी क्या है, तो मैंने बताया कितनी दूरी पर स्थित है, इनके बीच की दूरी जिसे हम r लिखते हैं वो है 10 सेंटीमीटर। ओके, तो ये आपको पता होना चाहिए। आवेशों को Q1 Q2 से व्यक्त करेंगे अगर दो आवेश हैं, ठीक है, उनके बीच की दूरी को काहे से व्यक्त करते हैं, तो R से व्यक्त करते हैं। ये हमें पता होना चाहिए, तभी तो हम इसको अच्छे से समझ पाएंगे। और ये मेरा वादा है कि अगर आप डेली रेगुलरली हमारी क्लास पढ़ेंगे तो आपको Numerical इजी लगने लगेंगे। ठीक है, तो चलो देखते हैं इनके बीच में कितना बल लगेगा। मैंने बता दिया है, फॉर्मूला आपको पता ही है, आप रख करके कैलकुलेट कर सकते हैं, लेकिन फिर भी उसके लिए मैं छोटी सी बात बताना चाहता हूं कि हमेशा याद रखना कि आवेश आपके कूलाम में होने चाहिए और दूरी आपकी हमेशा मीटर में होनी चाहिए, बल न्यूटन में होना चाहिए। ठीक है, अगर इन यूनिट्स में है तभी हम डायरेक्टली वैल्यू रखेंगे, अदरवाइज अगर ये यूनिट नहीं है तो इनको चेंज करते हैं। जैसे मैंने कहा Q1 जो है, आवेश जो है हमारा तीन माइक्रोकूलाम है, तो माइक्रोकूलाम हमें नहीं चाहिए, हमें क्या चाहिए, कूलाम चाहिए। तो माइक्रोकूलाम को कूलाम में चेंज करने के लिए क्या करते हैं, ten to power minus six से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ठीक है, तो यहां पर हम Q1 का वैल्यू अगर हम कहें तो क्या होना चाहिए, थ्री माइक्रोकूलाम था तो three into ten to power minus six coulomb इसको लिख सकते हैं। इसी प्रकार Q2 का वैल्यू हम क्या लिख सकते हैं, माइनस का दो माइक्रोकूलाम था, दो गुणा दस की पावर छः कूलाम हो गया, ठीक है। और इनके बीच की दूरी जो है आर, आर क्या है, 10 सेंटीमीटर है। और सेंटीमीटर को भैया हमें काहे में चाहिए होता है, मीटर में चाहिए होता है ना, मैंने बोला ना मीटर में चाहिए, तो मीटर में 10 सेंटीमीटर को मीटर में, याद रखिए सेंटीमीटर को मीटर में बदलना है तो ten to power minus two से मल्टीप्लाई कर दें। Ten to power minus two से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेंटीमीटर काहे में बदल जाएगा, मीटर में बदल जाएगा। ये बात याद रखना, आगे हर क्वेश्चन में हम लोग इसका इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। अब इनके बीच में लगने वाला बल कूलाम के नियम से F equal to K Q one Q two upon R square. भैया बिल्कुल बेसिक से लेकर के चल रहा हूं, ठीक है, ये आपको आता होगा मुझे पता है, फिर भी मैं आपको बता रहा हूं, बताऊंगा मैं बिल्कुल बेसिक से बताऊंगा। जो कमजोर से कमजोर बच्चा होता है ना उसको भी समझ में आना चाहिए भाई, ठीक है। F इक्वल टू के का वैल्यू आपको पता होगा, मैंने पिछली वाली क्लास में बताया था, बेसिक वाली क्लास में, अगर नहीं देखी तो भैया देखो ना यार, किसने मना किया है, देखो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। के का वैल्यू क्या है, nine into ten to power nine, K का वैल्यू ये याद रखना, आगे हम हर Numerical में इसका इस्तेमाल करेंगे। के का, के इक्वल टू क्या है, ten to power nine. Q one, Q one का वैल्यू क्या है, तो three into ten to power minus six. Q two, Q two का वैल्यू क्या है, minus two into ten to power minus six. बच्चा माइनस, यहां पर हम आवेशों का वैल्यू केवल रखते हैं, उसका चिन्ह हमें नहीं लेना है। हम चिन्ह से केवल ये पता करेंगे कि इनके बीच में आकर्षण बल है या प्रतिकर्षण बल है, ठीक है, केवल ये पता करते हैं और उससे कोई मतलब नहीं होता है। तो हम यहाँ पर Q2 का वैल्यू क्या लिखेंगे, केवल two into ten to power minus six upon में आर स्क्वायर. आर क्या भैया, आर का मतलब है ten into ten to power minus दो का स्क्वायर कर दीजिए, तो स्क्वायर हो गया, कोई दिक्कत है। चलो रेड पेन ले लेते हैं आपके कहने पे, आपने कहा क्या, कोई बात नहीं, मेरा मन हुआ भाई, ठीक है। मल्टीप्लाई करते हैं, नौ तीन और दो, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस दूना चौवन, आपको पढ़ा तो पता ही होगा, चौवन इंटू में टेन टू पावर नाइन ये है, लिख दो भाई, और माइनस सिक्स माइनस सिक्स दो बार है तो टेन टू पावर कितनी हो गई बता दो, the ten to power minus twelve. Upon में क्या है, टेन का स्क्वायर हो जाएगा सौ या दस की पावर दो, और दस की पावर माइनस दो का स्क्वायर दस की पावर माइनस चार हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। चलो इधर आते हैं भाई, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, F इक्वल टू 54 है तो 54 लिखा है, एन टू में टेन टू पावर कितना बचेगा, माइनस का ट्वेल्व, नाइन प्लस का, तो घटा देंगे, टेन टू पावर माइनस थ्री बचेगा भैया, और अपान में क्या है, टेन टू पावर माइनस फोर है और प्लस का टू है, तो ये भी घट करके टेन टू पावर माइनस का दो बच जाएगा, यही तो बचेगा, ठीक है। माइनस टू ऊपर कर देंगे, देन ये होगा 54 फोर इंटू टेन टू पावर, भैया करो ना, तो इसको हम नीचे कर दें या ऊपर कर दें, जैसा भी आपका मर्जी मर्जी है, तो हम यहाँ पर नीचे कर देते हैं। अपान में क्या आ जाएगा, टेन टू पावर माइनस टू तो पहले ही था, और टेन टू पावर प्लस का थ्री नीचे आ गया, आ गया ना, ऊपर से नीचे आए, नीचे से ऊपर जाए तो भैया पावर माइनस का प्लस प्लस का माइनस हो जाता है, ठीक है। तो F equal to fifty four A अपान में टेन टू पावर माइनस टू और थ्री प्लस का है तो कितना बचेगा, टेन टू पावर प्लस का वन, प्लस का वन थोड़ी लिखते हैं पावर में, ठीक है। अब टेन का हम जब भाग कर देंगे फिफ्टी फोर में तो क्या हो जाएगा, फाइव पॉइंट फोर, ये आ गया भैया न्यूटन में आंसर। तो इनके बीच में कितना बल लगेगा, फाइव पॉइंट फोर न्यूटन का बल लगेगा। और कौन सा बल होगा, आकर्षण बल या प्रतिकर्षण बल? तो आप आवेशों को देखिए ना, एक है प्लस का, एक है माइनस का, एक पॉजिटिव एक निगेटिव, तो इनके बीच में कैसा बल होता है, आकर्षण बल होता है। तो इनके बीच में ना फाइव पॉइंट फोर न्यूटन का आकर्षण बल होगा। कैसा बल होगा, आकर्षण बल। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा, मैं छोटी से छोटा कैलकुलेशन भी आपको समझा रहा हूं, ठीक है। तो इस बेसिक लेवल से आपको मैं स्टार्ट कर रहा हूं। अभी आप ये मत सोचिएगा ये क्या छोटे-छोटे सवाल बता रहे हैं, भाई ये छोटे-छोटे सवाल ही आगे जाकर के बड़े-बड़े बनेंगे, ठीक है। तो हम सब हर प्रकार का क्वेश्चन आपको बताने वाले हैं, बस हमारे साथ बने रहिए, ठीक है। चलो, तो हमें ये पता चल गया कि दो आवेशों के बीच में अगर हमें बल ज्ञात करना है तो हम ये तरीका अपना सकते हैं, बस, ठीक है, हो जाएगा ना, हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला एक क्वेश्चन लेते हैं, इसको साफ कर देते हैं। अगला एक क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं और उसको भी सॉल्व करते हैं, ठीक है। चलो आगे मैंने एक फॉर्मूला आपको बताया था, कौन सा फॉर्मूला बताया था याद दिलाएं क्या, याद दिलाते हैं, पिछला वीडियो नहीं देखा तो भैया देख लो, और यहां तो मैं याद दिला ही रहा हूं, ठीक है। E is equal to, E is equal to क्या था, E वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, E is equal to क्या था बता दीजिए भाई। E is equal to था K Q upon R square. ये क्या है, ये क्या है, ये था किसी बिंदु आवेश के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, किसी बिंदु आवेश के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र E is equal to K Q upon R square था कि नहीं था, याद आया ना। हाँ, इसका मतलब ये है कि अगर कोई आवेश है Q जो बिंदु A पर स्थित है और आपसे पूछ दें कि इससे कुछ दूरी पर, मतलब आर दूरी पर इस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता बताइए, इस आवेश के कारण कितनी बनेगी, तो इस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता अगर ज्ञात करनी है आपको तो फार्मूला आपके पास ये रहेगा E is equal to K Q upon R square, E is equal to K Q upon R square, ये तो फार्मूला रहेगा। यहाँ पर के का वैल्यू मैंने बता दिया है पिछले वाले क्वेश्चन में, अब वो लर्न रख लेना भैया, हमेशा हर यार हर सवाल में इसका इस्तेमाल करना है। क्यू क्या है, आवेश है, जिस आवेश के द्वारा वैद्युत क्षेत्र बन रहा है, आर क्या है, कितनी दूरी पर बन रहा है, बस वही तो, बस दो तीन वैल्यू है, आपको पता होना चाहिए। ये क्वेश्चन में दे देगा, मैं क्वेश्चन लेता हूं आपके लिए, लगाइएगा, ठीक है। छोटा सा क्वेश्चन मैंने दिया, क्या दिया भाई, तो क्वेश्चन है, क्वेश्चन है आठ माइक्रोकूलम, ठीक है, आठ माइक्रोकूलम के आवेश से तीन सेंटीमीटर की दूरी पर, कितनी दूरी पर? तीन सेंटीमीटर की दूरी पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन क्या है, ध्यान से सुनिए, क्वेश्चन को सुनिए और नोट कर लीजिए। कॉपी पेन लेके बैठा करो यार, ऐसे ना बैठा करो, कॉपी पेन लेके बैठो और लेटे हो अगर तो बैठ जाओ, और बैठे हो तो बैठे रहो, बैठे रहो। अगर बैठे हो तो बैठे रहो, लेटे हो तो बैठ जाओ, क्योंकि लेट करके आप अगर वीडियो देखेंगे भाई इससे बड़ा पाप कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो पहले बैठ जाओ, कॉपी पेन उठाओ, क्वेश्चन में नोट बोलता हूं, इसको नोट करिए तुरंत और उसके बाद में अपने आप ट्राई करिए। वीडियो को तुरंत रोकिए, अपने आप ट्राई करिए, आंसर लाइए, उसके बाद में मैं यहां पर सॉल्यूशन दूंगा, तो आप अपने आप इसका चेक करिए कि मैंने सही किया है नहीं किया है। अगर गलत किया है तो यहां पर चेक कर लीजिए, अगर गलत सही किया है तो बहुत अच्छी बात है, कंग्रेचुलेशन आपको, ठीक है। चलो देखते हैं, क्वेश्चन नंबर मैं दो ले रहा हूं। मैंने क्या बोला है अभी क्वेश्चन, मैंने क्वेश्चन बोला आठ माइक्रोकूलाम आवेश से तीन सेंटीमीटर की दूरी पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। आठ माइक्रोकूलाम आवेश, ध्यान से देखिए, आवेश कितना बताया गया कि एक आवेश है किसी बिंदु पर स्थित होगा, कितना है? आठ माइक्रोकूलाम का आवेश है, और इससे कितनी दूरी पर वैद्युत क्षेत्र ज्ञात करना है, तो बताया गया है कितनी दूरी पर वैद्युत क्षेत्र ज्ञात करना, तीन सेंटीमीटर की दूरी पर हमें यहां पर वैद्युत क्षेत्र ज्ञात करना है। मान लिया बिंदु P पर हमें वैद्युत क्षेत्र ज्ञात करना है, ओके। अब हमें पता है कि किसी भी बिंदु आवेश कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र क्या है, अभी मैंने बताया E is equal to, अरे कैसे बताओगे यार ये ऑनलाइन क्लास, ठीक है, E is equal to K P upon R, sorry K Q upon R square, ये तो था। तो हम यहाँ पर सबसे पहले के, के का वैल्यू पता होता है भैया, क्यू क्या है, आवेश, आवेश मतलब कितना है आठ माइक्रोकुलाम, मैंने बताया था माइक्रो में नहीं चाहिए तो नहीं चाहिए, किसमें चाहिए कुलाम में, तो माइक्रो को कुलाम में बदलने के लिए ten to power minus six से मल्टीप्लाई, आठ माइक्रोकुलाम हो गया, ठीक है। इनटू में क्या है, इनटू में, सॉरी इनटू में क्या यार, यहाँ पर दूरी कितनी है, कितनी दूरी पर वैद्युत क्षेत्र ज्ञात करना है, तो भैया तीन सेंटीमीटर की दूरी पर ज्ञात करना है। तो तीन सेंटीमीटर जो है इसको हम मीटर में चेंज करें तो कैसे करेंगे, three into ten to power minus का दो मीटर, हमने बताया था सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए ten to power minus two से मल्टीप्लाई करिए, कर दिया, ओके। चलो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है, ई ज्ञात करनी है, फार्मूला क्या है, अभी मैंने बताया था E is equal to क्या होता है, E is equal to होता भैया K Q upon R square, K Q upon R square. Value put कर दीजिए भैया, के का वैल्यू बताइए, पिछले वाले क्वेश्चन बताया था कितना था, याद है नहीं याद है, इतना तो याद रखो यार, कितना होता है nine into ten to power nine into Q, Q कितना है क्वेश्चन में दिया है eight into ten to power minus six दिया है, अपान आर स्क्वायर, भैया आर कितना है तो तीन गुणा दस की पावर माइनस दो का स्क्वायर लिख दिया।
आगे चलते हैं, E equal to nine into eight into ten to power भैया नाइन ये माइनस सिक्स ये कितनी बचेगी, प्लस की थ्री बची कि नहीं बची, बच गई, चलो ठीक। नीचे आइए, तीन का स्क्वायर क्या हो गया नौ, दस की पावर माइनस चार का स्क्वायर, दस की पावर सॉरी दस की पावर माइनस दो का स्क्वायर क्या हो गया, दस की पावर माइनस का चार, माइनस का चार, ओके। तो भैया ये नौ से नौ काट दिया जाए ना, हाँ, तो अब ये क्या बनेगा, E equal to, E equal to आठ गुणे में दस की पावर कितनी बनेगी, तीन ऊपर तो पहले से है और दस की पावर चार को भी ऊपर कर दो तो प्लस की चार हो गई, माइनस के चार थी ऊपर गई प्लस की चार हो गई। ए इक्वल टू आठ गुणे में दस की पावर चार, तीन दोनों प्लस के जुड़ जाएंगे सात न्यूटन प्रति कूलाम। ये आ गया भैया वैद्युत क्षेत्र, ओके। तो आठ माइक्रोकूलाम से तीन सेंटीमीटर दूरी पर किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र कितना होगा, आठ गुणा दस की पावर सात न्यूटन प्रति कूलाम। मेरे ख्याल से आपको समझ में तो आ ही रहा होगा, ये समझ में आ रहा है ना, तो लाइक करिए यार, इतनी देर से क्या इंतजार कर रहे हो, लाइक कर दो, इस video को शेयर जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि उनको भी पढ़ने को मिलेगा, ठीक है। और आपका सपोर्ट मुझे चाहिए भैया। देखो अगर मैं वीडियोस बनाता हूँ तो बच्चे देखेंगे, आप स्टूडेंट्स देखेंगे तभी तो मैं बना पाऊंगा। और मैं अगर आपको पढ़ा रहा हूं और कोई हमारे वीडियोस देख ही नहीं रहा है तो कैसे मन लगेगा भाई। और इतने दिनों से मैं यूट्यूब से कुछ दिनों से दूर था, मैं आ, कुछ प्रॉब्लम थी, पर्सनल प्रॉब्लम थी, स्वास्थ्य भी गड़बड़ था हमारा। मैंने तो यहाँ तक ये सोचा था कि मैं अब यूट्यूब पर नहीं जाऊँगा, लेकिन आप लोगों के कमेंट्स ने मुझे फिर आने पे मजबूर कर दिया। बहुत अच्छा आप लोगों का प्यार मिला, बस आप लोग ऐसे ही प्यार दिखाते रहिए, video को शेयर करिएगा, कमेंट एक अच्छा सा प्यारा सा बस छोड़िएगा, ठीक है, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता है, और video को लाइक ज़रूर करिए, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन लें, चलो देखते हैं, आगे देखते हैं। अब देखिएगा ऐसे क्वेश्चन आएंगे, ऐसे क्वेश्चन आएंगे जो जिस प्रकार का क्वेश्चन, अ, एग्जाम में आता है। अच्छा मैं ऐसे एक क्वेश्चन लेता हूं जो मेरे पास अभी लिखा हुआ रखा है, ठीक है, मैंने लिख करके रखा था, ये बोर्ड एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। अब देखते हैं कि इन क्वेश्चंस को हम कैसे सॉल्व करते हैं। इजी है, कठिन नहीं है, लेकिन थोड़ा सा समझना होगा, ठीक है। एक क्वेश्चन है, आप लोग लिख लेना, ठीक है, आलसी मत बनो, बैठ जाओ, बैठ करके पेन उठाओ, कॉपी उठाओ, लिखना शुरू कर दो। डिजिटल बोर्ड हमारे पास तो नहीं है, ठीक है, कि मैं पीडीएफ लगा, लगा दूं, और डिजिटल बोर्ड लेने की अभी कह सकते हैं औकात नहीं है। औकात क्या यार, पैसा नहीं है यार, गरीब आदमी हूँ, ठीक है, तो पैसा नहीं है तो मैं कैसे ला सकता हूँ। बस आप लोग थोड़ा सा हेल्प करेंगे, वीडियो शेयर करेंगे, अच्छे व्यूज़ आएंगे, थोड़ी बहुत अगर अर्निंग होगी उससे हम डिजिटल बोर्ड लाएंगे और हम आपको डिजिटल बोर्ड पर पढ़ाते हुए फिर मिलेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ यार जल्दी ही डिजिटल बोर्ड हम ला पाएंगे, बस आप लोगों का साथ चाहिए, आप लोग साथ देते रहिए, ठीक है।
गाली मत देना भैया, गाली मत देना, ठीक है, गाली मत देना। बहुत यार कमेंट में मुझे तो डर लगता है आप लोगों से कभी कभी। चलो कोई बात नहीं है, मजाक था। क्वेश्चन है मेरे पास, मैं पढ़ रहा हूं। दिया गया है दो बिंदु आवेश प्लस नाइन ई तथा प्लस ई, ठीक है, दो आवेश हैं, एक नाइन ई और एक ई, लिख लेना। दो बिंदु आवेश प्लस नाइन ई तथा ई एक दूसरे से 16 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है। ओके, आगे बताया गया है इसके बीच एक आवेश क्यू कहां रखा जाए कि वह संतुलन में हो। अब क्वेश्चन क्या है इसको जरा ध्यान से समझते हैं, ठीक है, और ये बोर्ड एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। कैसे अब इसको सॉल्व करते हैं ध्यान से देखिए। दो बिंदु आवेश हैं, एक क्या है नाइन ई और दूसरा है ई, दोनों एक दूसरे से कितनी दूरी पर स्थित है, 16 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है, ठीक है। इनके बीच में हमें क्या रखना है, कोई एक आवेश रखना है क्यू, कहां पर रखें कि वो संतुलन की अवस्था में रहे, संतुलित रहे। अब इसका अर्थ क्या है मैं आपको समझाता हूं, ध्यान से देखिए, ठीक है। दो बिंदु आवेश बताया गया, दो बिंदु आवेश है तो एक हमने बिंदु ए पर लिख दिया आवेश कितना, प्लस नाइन ई, ठीक है। दूसरा आवेश क्या है, तो दूसरा आवेश बताया है प्लस ई, ठीक है। अगर बोर्ड में अगर देखो प्रॉब्लम है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं भैया वीडियो शूट करने में, ठीक है। लाइटिंग की प्रॉब्लम है, अच्छी लाइटिंग नहीं है मुझे पता है, लेकिन फिर भी आप लोग काम चला लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। मैं इसको अच्छा करने का प्रयास कर रहा हूं लगातार, ठीक है, आप परेशान ना होइएगा। प्लस नाइन ई एक आवेश है, प्लस ई एक दूसरा आवेश है, और ए और बी दो बिंदुओं पर स्थित है, ठीक है। अब इनके बीच, ये दोनों के बीच का दूरी कितनी है, <coughs> बीच की दूरी भैया है 16 सेंटीमीटर। इसने बोला है क्वेश्चन में कि दो आवेश हैं प्लस नाइन ई और प्लस ई, दोनों 16 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है, और इनके बीच में कहीं पर हमें क्या रखना है, एक भैया प्लस क्यू आवेश रखना है। क्या रखना है, प्लस क्यू आवेश रखना है। इस आवेश को कहां पर रखा जाए कि क्या हो, इन ये संतुलन की स्थिति में रहे। अब संतुलन की स्थिति का मतलब क्या है पहले ये समझ लीजिए आप, ठीक है। इसके बाद में इस इस टाइप का क्वेश्चन बहुत एग्जाम में पूछा जाता है, मैं कह सकता हूं, ठीक है। अगर चैप्टर नंबर वन से क्वेश्चन आता है तो इस टाइप का क्वेश्चन जरूर आने की संभावना रहती है, ठीक है। तो समझिए जरा भाई, हमें मालूम है कि इनके इनके बीच में अगर हम कहीं भी आवेश रखेंगे तो उस आवेश पर दो बल कार्य करेंगे। एक तो ये वाला आवेश अपनी ओर इसको खींचेगा, ये वाला आवेश अपनी ओर उसको खींचेगा, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखिए, अगर कोई वस्तु है, मान लिया ये वस्तु है, एक व्यक्ति इधर से इसको खींच रहा है, एक व्यक्ति इधर से इसको खींच रहा है, ठीक है। अगर दोनों बराबर बल लगाते हैं, दोनों अगर बराबर बल लगाते हैं, इधर से लगने वाला बल और इधर से लगने वाला बल बराबर है, तो क्या होगा, ये वस्तु इधर उधर किसी भी तरफ नहीं जाएगी, यहीं पर रहेगी। लेकिन अगर बल कम ज्यादा हो गया, मान लिया इधर वाला ज्यादा बल हो गया, इधर वाला कम बल हो गया, तो वस्तु किधर चली जाएगी, इधर। जिधर ज्यादा बल होगा उधर की ओर वस्तु विस्थापित हो जाएगी ना। तो जब विस्थापित हो जाएगी तो उसे हम संतुलन नहीं कहेंगे। संतुलन की स्थिति तब हम कहेंगे जब वस्तु पर बल तो लग रहे हैं, लेकिन उन दोनों बलों का परिणामी बल शून्य हो जाए। मतलब एक इधर बल लग रहा है, एक इधर बल लग रहा है, दो बल इस पर कार्य कर रहे हैं, लेकिन दोनों बराबर मात्रा में लग रहे हैं, तो ना तो ये इधर जा रहा है ना तो ये इधर जा रहा है, तब हम कहेंगे ये वस्तु संतुलित है। ठीक है, तो हमें क्या करना है, इस आवेश को इनके बीच में रखना है कहीं पर। बीच में कहने वाला बिल्कुल बीच में नहीं, इधर उधर कहीं भी हो सकता है, इनके बीच में यहां भी, यहां भी, यहां भी, कहीं भी रख सकते हैं। ठीक है, लेकिन आपको यह बताना है कि ये संतुलन की स्थिति में रहे, ऐसी जगह पर रखिए। मतलब इसके द्वारा भी इस पर बल लगेगा, जब हम यहां पर कहीं पर रखेंगे, इसके द्वारा भी उस पर बल लगेगा। तो दोनों बल जब एक दूसरे के बराबर होंगे तभी तो वो ना तो ये वाला इसको खींच पाएगा, ना तो ये वाला खींच पाएगा, और जिसके कारण इनके बीच में मतलब वो संतुलित रहेगा। ठीक है, बराबर बल होगा। तो हम कह सकते हैं कि किसी भी स्थान पर इसको रख दीजिए। याद रखिएगा, अगर माइनस प्लस हमेशा जो वैद्युत, सॉरी क्या बोल रहा हूं मैं यार, मैं बोल रहा हूं कि जो आवेश रखा जाएगा वो हमेशा छोटे आवेश के पास में ही होता है। ठीक है, बिल्कुल बीच में तो नहीं हो सकता। मान लिया कि आवेश कहीं ना कहीं यहां पे रख दिया जाएगा, क्यू आवेश। ठीक है, इस बिंदु का नाम दे दिया मैंने पी। ठीक है, तो ए और पी के बीच में एक बल लगेगा और पी और बी के बीच में भी एक बल लगेगा। ठीक है, दोनों बल जब बराबर होंगे तभी तो ये संतुलित अवस्था में होगा। तो हम कह सकते हैं कि यहां पर जो बल होगा संतुलन की स्थिति के लिए, एफ पी पर लगने वाला बल किसके द्वारा, ए पर लग, ए के द्वारा बराबर होना चाहिए किसके, एफ बी पी पर लगने वाला बल किसके द्वारा, बी के द्वारा। मतलब इनके इनके बीच ए और पी के बीच का बीच और बी और पी के बीच का बीच जो बल है, सॉरी बीच का बल जो है वो क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। ठीक है, तो ये मैंने फंडा लगाया और ये फंडा आगे के कई क्वेश्चंस में हम अप्लाई करेंगे। आप लोग ये दिमाग में सेट कर लीजिए भाई, सेट कर लीजिए। सो रहे हो क्या, सेट करो ना। ठीक है, सेट हुआ, ठीक। चलो अब हम क्या करेंगे, हमारे पास जब हम इसकी बात करेंगे तो आवेश क्या है हमारा, ये Q1 हो गया और ये Q2 हो गया।
ठीक है। ये भैया Q1 हो गया नाइन इलेक्ट्रॉन, Q2 हो गया Q, ठीक। जब हम इनके इनके बीच की बल, बल की बात करेंगे तो Q1 हो गया इलेक्ट्रॉन मतलब E, और Q2 हो गया फिर ये, इनके इनके बीच में Q1 Q2, इनके इनके बीच में Q1 Q2। क्या दिक्कत है यार, लगा लो। इनके बीच की दूरी बताइए जरा, दूरी का तो सब खेल ही है भाई, दूरी का ही तो खेल है। टोटल 16 सेंटीमीटर है, टोटल तो 16 सेंटीमीटर है, तो इनके बीच में यहां से यहां तक की दूरी कितनी है, पी से, ए से पी तक की दूरी मान लिया हमने x है। अगर x है ए से पी तक की दूरी तो इधर वाली कितनी बचेगी भैया, 16 से ये x घटा दो तो ये 16 माइनस एक्स दूरी हो जाएगी। बात क्लियर, 16 माइनस एक्स सेंटीमीटर दूरी, ठीक है। चलो आते हैं यहाँ पे, क्या करेंगे हम, क्या करेंगे, करते हैं जो भी करना है हमें, ठीक है। यहाँ पे ध्यान से देखिए, सबसे पहले क्या करना है, दोनों के बीच में लगने वाला बल निकालना है। बल बराबर में होता है भैया F, sorry K Q one Q two upon R square. हमें पता है दो आवेशों के बीच में लगने वाला बल K Q one Q two upon R square, ठीक है। और इधर भी क्या होगा, K Q one Q two upon R square. बस दिक्कत यह है कि इधर क्यू वन क्यू टू कौन है, इधर क्यू वन क्यू टू कौन है, इधर आर कौन है, उधर आर कौन है, अलग अलग होगा भैया। के तो कांस्टेंट होता है, ये सेम रहेगा, तो इसका हमें मतलब ही नहीं है। के ऐसे रख दो चुपचाप, ठीक है। क्यू वन कितना, तो क्यू वन कितना है, यहां पर है नाइन इलेक्ट्रॉन, ठीक है, गुणे में लगा देते हैं। इंटू में क्यू टू कितना है, क्यू टू है क्यू अपान में आर स्क्वायर, आर कितना, यहां से यहां तक की दूरी को हम आर कहेंगे, जिसे हमने लिखा एक्स, तो एक्स स्क्वायर, ठीक है ना, लिख दिया। इसी प्रकार यहां पर आइए आप, ठीक, यहां पे आए, यहां पर क्या होगा, के, के ऐसे ही लिख दो, क्यू वन, क्यू वन कितना, तो क्यू वन भैया हमारे पास है क्यू, सॉरी ये इलेक्ट्रॉन ई, ठीक है। क्यू टू कितना, क्यू टू है हमारे पास क्यू अपान में आर स्क्वायर, यहां पर किसका स्क्वायर होगा बताओ, 16 माइनस एक्स का स्क्वायर, ठीक। अब कैंसिल आउट करो, के से के खत्म, ई से ई खत्म, क्यू से क्यू खत्म हुआ। अब इधर क्या बचा भैया, इधर बच गया नाइन अपान में एक्स स्क्वायर, इधर बच गया वन अपान में सोलह माइनस एक्स का होल स्क्वायर। क्या मैं इसको लिख सकता हूं, थोड़ा सरल करने के लिए आपको बता रहा हूं, इसको नाइन को थ्री और एक्स का होल स्क्वायर, क्या लिख सकता हूं मैं इसे, लिख सकता हूं या इतना पता होगा आपको, ठीक है। यहां पे क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं, वन अपान भैया सोलह माइनस एक्स इस पूरे का होल स्क्वायर लिख सकता हूं ना, लिख सकता हूं, हाँ लिख दिया। होल स्क्वायर का काम खत्म, अरे तुलना कर लिया तो क्या आएगा भैया हमारे पास, थ्री अपान में एक्स बराबर में वन अपान सोलह माइनस एक्स। किया जाए बताओ गुणा तिर्यक करें, कर लो भाई। एक्स और एक का गुणा एक्स, सोलह और तीन की गुणा सोलह तिया अड़तालीस पता होगा, एक्स और तीन की गुणा तीन एक्स, एक्स वाले एक तरफ कर लें, तीन एक्स इधर आएगा, एक्स प्लस में तीन एक्स बराबर में अड़तालीस। इतना छोटा कैलकुलेशन आपको कौन बताएगा यार मेरे अलावा, ठीक है। फिर भी यार क्या, फिर भी क्या बता दो, हाँ चलो कोई बात नहीं है, ठीक है, लाइक कर देना। चार बटे में जाएगा, एक्स बराबर है चार इक्कम चार, चार दुनिया आठ, बारह सेंटीमीटर। भैया क्या आया, बारह सेंटीमीटर। तो हम कह सकते हैं कि नौ इलेक्ट्रॉन आवेश से कितनी दूरी पर जब आवेश रखना पड़ेगा, बारह सेंटीमीटर की दूरी पर आवेश रखेंगे तो वहां पर ये आवेश संतुलित अवस्था में रहेगा, ठीक है। अगर पूछे इस, इस वाले आवेश से कितनी दूरी पर रखना पड़ेगा, तो ये सोलह से बारह घटा दो यार, चार सेंटीमीटर की दूरी पर, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। बहुत इजी सवाल था, ठीक है। अगर नहीं समझ में आया है तो एक बार रिपीट करके दोबारा इसको जरूर देखना, ठीक है, जरूर देखना, समझ में तो आ ही जाएगा, ठीक है। फिर भी ना समझ में आए तो कमेंट कर देना भाई, मैं दोबारा समझा दूंगा आपको, बस कमेंट करिए तो, ठीक है। मैं आप लोगों के लिए हूँ, बस यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए ही हूँ, ठीक है, बस आप कहिए मैं बताऊंगा, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन देता हूं मैं आपको, देता हूं क्या, मेरे पास क्वेश्चन लिखा हुआ है और ये भी बोर्ड एग्जाम में आया हुआ है, इसी पर बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। बात करते हैं इसकी भी, ठीक। इसको नोट कर लिया, स्क्रीनशॉट लेना है ले लो, लेकिन मैं कहूंगा भैया स्क्रीनशॉट ना लो यार, तुम्हें क्या करना चाहिए, पेन उठाओ, कॉपी उठाओ, सॉल्व करो, लिखो ना। और एक काम, अगर, अगर आप पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं हमारे नोट्स की, हमने सारे चैप्टर के नोट्स तैयार किए हैं physics के, ठीक है, अगर लेना चाहते हैं, लेने मतलब अगर प्राप्त करना चाहते हैं यार, तो Telegram channel को हमारे ज्वाइन करिए, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, ठीक है, ज्वाइन करिए, वहां पर सारी पीडीएफ आपको मिल जाएंगी, ठीक। चलो इंस्टा पर हमें फॉलो भी कर सकते हैं, कर लो। अब कह दो गुरुजी प्रमोशन कर रहे हैं, अरे भाई इसलिए कह रहा हूं ना, अगर कोई दिक्कत हो तो आप हमसे डायरेक्ट संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। और प्रमोशन तो एक तरीके से हो ही रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है। चलो आगे बढ़े, बढ़ते हैं। चलो अगला क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन मैं आपके सामने बोल रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, नोट कर लीजिएगा क्वेश्चन, अपने आप सॉल्व करिएगा, उसके बाद में मैं सॉल्व नहीं करूंगा, ठीक है। क्वेश्चन देता हूं मैं आपको। दो बिंदु आवेश प्लस पांच गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम और प्लस दस गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलम दस मीटर की दूरी पर स्थित है। ठीक, ओके। दोनों आवेशों को जोड़ने वाली रेखा के किस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होगी, ये आपको बताना है। ठीक है, बिल्कुल इसी प्रकार का, बिल्कुल भाई इसी प्रकार का सवाल है। क्या बताया गया, दो आवेश हैं, एक है प्लस पांच माइक पांच गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलम, एक है दस गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलम। चलो देखते हैं, दिमाग में, दिमाग में सेट करिए ये सब बातें। ठीक है, सबसे पहला आवेश क्या है भाई, सबसे पहला आवेश है प्लस पांच गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलम। आपको दिख रहा है ऊपर, नहीं दिख रहा है क्या? कोई बात नहीं, सुनाई दिया, नीचे जगह जगह तो है यार, फिर भी अब लिख गया तो लिखा रहना, तो क्या है ऊपर लाइन है एक बस। ठीक है, और दूसरा आवेश कितना है, प्लस दस गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलम। ओके ओके, कितनी दूरी पर स्थित है, तो इनके बीच का दूरी भैया दस मीटर, दस मीटर, इनके बीच की दूरी कितनी, दस मीटर, मीटर है सेंटीमीटर नहीं है, दस मीटर की दूरी पर स्थित है। ठीक, इनके बीच में किस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होगी, ये बताना है। कहां पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होगी, इस बिंदु पर, इस बिंदु पर, इस बिंदु पर, किस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होगी, आपको ये बताना है। कैसे बताएंगे, जरा ध्यान से देखिए। हमने क्या बताया, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता हो या वैद्युत विभव, सॉरी वैद्युत बल हो, शून्य तभी होगा जब इधर वाला इसके कारण उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र और इसके कारण उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र समान होगा। इसके कारण उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र जितना हो उस उतना ही इसके कारण उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र हो, दोनों का डायरेक्शन तो विपरीत होगा ही, तो एक दूसरे को खत्म कर देंगे, वैद्युत क्षेत्र शून्य हो जाएगा। तो वैद्युत क्षेत्र शून्य कब होगा भैया, वैद्युत क्षेत्र शून्य कब होगा, जब इस आवेश के कारण उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र और इस आवेश के कारण उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र बराबर होगा, तभी ये एक दूसरे को निरस्त कर देंगे और शून्य हो जाएंगे। बात क्लियर है। यही फंडा मैंने पिछले वाली क्लास में, सॉरी पिछले वाले Numerical में भी बताया था, बताया है कि नहीं बताया है? ठीक है, उसमें बल की बात थी, यहाँ पर वैद्युत क्षेत्र है, फंडा वही है। ठीक, मैंने मान लिया, मैंने मान लिया कि ये बिंदु ए है और ये बिंदु बी है, और जहां पर वैद्युत क्षेत्र शून्य हो जाएगा वो बिंदु है मान लिया पी। ठीक है, कहां पर होगा ये आपको बताना है। इस बिंदु P की दूरी को हम यहां से यहां तक x मान लेते हैं और यहां से यहां तक कितना हो जाएगा, तो आप बता ही सकते हैं दस माइनस एक्स हो जाएगा। अरे इधर x तो इधर दस माइनस एक्स, जैसे पिछले वाले में टोटल दूरी सोलह थी तो इधर की x मानी थी, उधर सोलह माइनस एक्स माना था। इसमें टोटल दूरी दस मीटर है तो इसमें क्या हो गया, इधर x है तो उधर दस माइनस एक्स हो जाएगा। सिंपल सी बात है, फंडा तो वही है। ठीक है, अब यहां पर वैद्युत क्षेत्र इसके कारण और इसके कारण दोनों बराबर होने चाहिए, तभी तो यहां पर शून्य होगा। ठीक है, तो हम कह सकते हैं वहां पर बल बराबर किए थे, यहां पर वैद्युत क्षेत्र बराबर, ई ए मतलब ए के कारण उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र और ई बी, बी के कारण उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र दोनों बराबर होने चाहिए। ओके ओके, चलो लगाते हैं लगाते हैं। फॉर्मूला क्या होता है किसी भी बिंदु आवेश के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फॉर्मूला पहले ही आकर के मैंने यहां पर बताया था, E is equal to K Q upon R square, बताया था कि नहीं बताया था? पूछो, अरे बताओ यार, E is equal to क्या बताया था? K Q upon R square. तो लगा दो ना यहाँ पे K Q upon upon R square, इधर भी क्या लगाएंगे? K Q upon R square. भैया बस दिक्कत ये है इधर क्यू क्या है इधर क्यू क्या है, बस यही तो मैटर करेगा। इधर आर इधर आर अलग अलग होंगी, अलग अलग होंगी। देख लेते हैं के के क्यू, क्यू कितना है भैया? क्यू है इधर का, इधर का क्यू कितना है? पाँच गुणे में पाँच गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस, कूलाम में है तो टेंशन नहीं है हमारे पास, ठीक है। अपान में आर, आर क्या? एक्स, तो एक्स का स्क्वायर, ओके, बराबर में इधर आ जाओ, के लिखा के लिखा, गुणे में क्यू, क्यू क्यू इधर वाला क्यू कितना है? दस गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम, ठीक है, कूलाम में है यार, ठीक है। अपान में आर, आर कितना यहाँ पर है? दस माइनस एक्स का होल स्क्वायर, दस माइनस एक्स का होल स्क्वायर, ओके ओके। काटे, कुछ कटेगा दिख रहा है भाई? वैसे ही के से के कैंसिल आउट और दस की पावर उन्नीस से दस की पावर उन्नीस खत्म, ठीक है भैया। पाँच से दस काटोगे पाँच दूना दस, ओके। इधर क्या बचा? वन अपान एक्स स्क्वायर, इधर क्या बचा? दो बटे दस माइनस एक्स का होल स्क्वायर, ठीक ठीक है। तो मल्टीप्लाई कर दो भैया, तो क्या बनेगा ये टू एक्स स्क्वायर, ओके। इसका क्या हो जाएगा? टेन माइनस एक्स का होल स्क्वायर। अच्छा आप ध्यान से देखो, इसमें हम क्या लिखेंगे? रूट टू एक्स का होल स्क्वायर। क्या लिख सकता हूं मैं इसे? लिख सकता हूं ना, equal to ten minus x का होल स्क्वायर, ठीक है। दोनों पक्षों का स्क्वायर खत्म, तो क्या बचेगा आपके पास? रूट टू एक्स, ओके, और equal to ten minus x. X वाला एक तरफ करो ना, कैलकुलेशन करना तो आता ही है। तो x इधर आएगा रूट टू एक्स और प्लस का x आएगा, बराबर में दस बचेगा। इसके बाद में x कॉमन लोगे, रूट टू प्लस वन होगा, बराबर में दस होगा। ये समझ में आ रहा है ना आपको, ठीक है। इसको अपान में कर देंगे तो x बराबर में दस अपान में रूट टू प्लस वन। अब ऐसा कैलकुलेशन तो आपने हजार बार किया होगा बचपन में, ठीक है। बस कंजुगेट से गुणा करते हैं, रूट टू प्लस वन है तो रूट टू माइनस वन से हर अंश में गुणा करिए, कर दिया भैया। x बराबर में दस इंटू में रूट टू माइनस वन अपान में अलग अलग स्क्वायर, दो का रूट दो का स्क्वायर दो और एक का स्क्वायर एक, तो दो में से एक गया एक, बटे में तो एक बचा, उससे मतलब ही नहीं रहा। x बराबर में दस लिखिए, रूट दो का मतलब एक दशमलव चार एक चार होता है और माइनस में वन लिख दिया, ठीक है। ओ दस लिखा, चार दशमलव चार एक चार से एक माइनस कर दिया तो बचेगा जीरो दशमलव चार एक चार, और इसका जब मल्टीप्लाई करेंगे तो भैया आंसर क्या आएगा, चार दशमलव एक चार, चार दशमलव एक चार मीटर, मीटर में तो था ही। इसका मतलब है प्लस पांच गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम आवेश से कितनी दूरी पर, चार दशमलव एक चार मीटर की दूरी पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, शून्य होगी। ओके, मेरे ख्याल से आपको ये समझ में तो आया ही होगा। अगर आया है तो भैया वीडियो को लाइक किए बिना नहीं जाना, कमेंट किए बिना मत जाना और इसको शेयर ज़रूर करिएगा। आप लोगों के सपोर्ट की मुझसे ज़रूरत है और मैं आपको, मैं वादा करता हूं कि मैं आपको आकर के इसी प्रकार से कंटिन्यूसली डेली एक दो वीडियोस आपको प्रोवाइड कराऊंगा, जिससे आपका Numericals का डर खत्म हो जाएगा। और साथ ही साथ में मैं कोशिश कर रहा हूं कि मैथ भी आप लोगों को पढ़ाऊं, तो देखते हैं मैथ को स्टार्ट कर पाता हूं कि नहीं कर पाता हूं। अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहा, ठीक है, तो मैं डेफिनेटली मैथ भी पढ़ाऊंगा। ठीक है, आज क्लास में इतना ही रखते हैं। आगे के किस लेवल के क्वेश्चन आते हैं, आगे के क्वेश्चंस हम लोग कल डिस्कस करेंगे। ठीक है, ढेर सारे क्वेश्चंस। आज की क्लास में बस इतना ही। तब तक के लिए गुड बाय और पढ़ाई करते रहिए। ठीक है, आलसी मत बनिए, पढ़ाई करते रहिए।